आज के इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग बात करने वाले हैं इंडिया के best P2P lending platforms के बारे में 2023। जी हाँ, जितने भी लैंडिंग प्लेटफॉर्म है उन सभी की हम लोग परफॉर्मेंस देखेंगे, कितना उनका एनपीए रेशियो है, कितना डिफॉल्ट है वो जानेंगे। साथ में उनकी जो भी ज्वाइनिंग फीस रहती है, कितने वो रिटर्न्स वगैरह प्रोवाइड करते हैं, आरबीआई से लाइसेंस वगैरह लेना पड़ता है, क्या प्रो है, क्या कौन से सारे प्लेटफॉर्म का, ये सारी जानकारी मिलने वाली है आपको इस वीडियो के अंदर। तो गाइस पूरा वीडियो यहाँ पे जरूर देखिएगा। तो देखिए गाइस, पहले हम लोग P2P के बेसिक जान लेते हैं। जिन लोगों को नहीं पता, P2P basically एक प्लेटफॉर्म होता है जहाँ पे मान लीजिए एक वेबसाइट है या फिर कोई ऐप है जो बेसिकली बोरोवर्स और लैंडर्स को मिलाने का काम करती है। यानी ये एक सिंपली एक वर्ड के अंदर बताऊं तो ये सिंपली जितने भी लैंडर्स होते हैं, जो इन्वेस्टर होते हैं, उनसे पैसा इकट्ठा करती है और अल्टीमेटली आगो, आगे जो बोरोवर्स होते हैं उनको हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट के ऊपर लोन देती है। फिर गाइस एज ए ईएमआई उनको एज ए प्रिंसिपल या इंटरेस्ट जो भी मिलता है वो घुमा फिरा के इन्वेस्टर के पास में जाता है। जैसे मतलब जैसे बैंक्स काम करते हैं ऑलमोस्ट उसी तरीके से ये P2P platform भी यहाँ पे काम करते हैं। आप गाइस इन सबको चाहिए होता है आरबीआई की तरफ से लाइसेंस। जी हाँ, अगर किसी को भी अपना P2P platform start करना है उसको सबसे पहली चीज़ है कि आरबीआई से लाइसेंस लेना ही पड़ेगा, उसके बिना वो शुरुआत नहीं कर सकता है। साथ में गाइस ये जो P2P platforms होते हैं केवल अपने प्लेटफॉर्म के बोरोवर्स को नहीं बल्कि इन्होंने बहुत सारे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, एनबीएफसी कंपनियों के साथ में टाई अप किया होता है, उनके भी जो बोरोवर्स वगैरह होते हैं उनको भी ये लोन वगैरह यहाँ पे डिसबर्स करते हैं। तो गाइस सबसे पहले बात करते हैं नंबर वन की। तो नंबर वन पे गाइस इनका आता है लेन देन क्लब करके। ये इंडिया का सबसे बड़ा P2P lending platform है। 2015 में स्टार्ट हुआ था, 200 से ज्यादा टीम मेंबर है, 85 लाख प्लस यूजर्स है, आरबीआई का लाइसेंस है, प्लस इन्होंने हार्दिक पांड्या को एज ए ब्रांड एम्बेसडर वगैरह ले रखा है। फंडिंग की बात करें तो 11.6 मिलियन डॉलर की अभी तक इनको फंडिंग वगैरह मिल चुकी है। प्लस गाइस इसकी ऐप की रेटिंग्स वगैरह की बात करें तो 3.6 की रेटिंग है, जिसपे 3000 से भी ज़्यादा लोगों ने यहाँ पे रिव्यूज वगैरह दे रखे हैं। तो देखिए अब बात करते हैं कि ये प्रोडक्ट क्या ऑफर करता है। तो एफएमपीपी करके का एक यूनिक सा प्रोडक्ट है जो बेसिकली आपको 12% का रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे ऑफर करता है। कोई भी इनकी ज्वाइनिंग फीस वगैरह नहीं है। प्लस साथ में गाइस बताना चाहूंगा ये पार्टनर भी है 12% क्लब का। जी हाँ, तो जिस 12% क्लब ऐप को आप जानते हैं उसी के ऊपर लेन देन क्लब भी यहाँ पे काम करता है, यानी उस ऐप के थ्रू आप जो भी पैसा इन्वेस्ट करेंगे वो अल्टीमेटली लेन देन क्लब को ही जाता है। साथ में गाइस इस एफएमपीपी इनका जो प्रोडक्ट है उसमें ये लोग बता रहे हैं कि आपका जो रिस्क है उसको मिनिमाइज करने के लिए आपका जो पैसा जो बोरोस में बांटा जाएगा वो एक रुपए से भी यहाँ पे कम बांटा जाएगा। तो अगर एनपीए वगैरह होता भी है तो यहाँ पे आपका पैसा पूरा नहीं डूबने वाला है। साथ में गाइस इनकी अगर मैं फैक्ट शीट की बात करूँ तो मुझे ये बहुत अच्छी बात लगी, ये हर मंथ इस टाइप की एक फैक्ट शीट यहाँ पे अनाउंस करते हैं जिसके अंदर आप देख सकते हैं इन्होंने साफ लिखा हुआ लिखा हुआ है कि मोर देन 50% मार्केट शेयर है इनका P2P industry के अंदर, इंडियन P2P industry के अंदर। प्लस एनपीए अगर मैं बात करूँ तो 2.30% का अभी तक इनका एनपीए है। तो अभी तक गाइस ये 12,000 करोड़ से भी ज़्यादा पैसा यहाँ पे जो है डिस्पर्स कर चुके हैं। 85 लाख प्लस यूजर्स है, 400% का एनुअल ग्रोथ है। एयूएम साइज आप देख सकते हैं 1700 करोड़ का है। एवरेज जो रिटर्न है इनका 11.94 का है, एनपीए जो रेशियो है वो 2.30% का है। प्लस गाइस ये मार्च की यहाँ पे रिपोर्ट है तो अभी तक 0% है यहाँ पे loss of the principal since the launch, मतलब अभी तक प्रिंसिपल कोई भी यहाँ पे डिफॉल्ट नहीं हुआ है। प्लस 20 लाख रुपए का मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट वैल्यू उनको मिला हुआ है। इनके गाइस अगर जैसे मैंने बताया पोर्टफोलियो परफॉर्मेंस की जो मेन इफेक्ट आता है हमारा एनपीए के ऊपर आता है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रिसेंटली कुछ टाइम के अंदर इनका एनपीए यहाँ पे इंक्रीज हुआ था, लेकिन वापस इनका डिक्रीज हो चुका है। और ओवरऑल जैसे मैंने फैक्ट शीट के अकॉर्डिंग बताया 2.30% का इनका नेट एनपीए रहता है। तो गाइस इसकी प्लेटफॉर्म की मुझे सबसे अच्छी बात ये लगी कि इन्होंने पूरी ट्रांसपेरेंसी के साथ में अपनी रिपोर्ट वगैरह अनाउंस कर रखी है और इनकी परफॉर्मेंस की भी अलग से यहाँ पे टैब दी हुई है, जिसके अंदर आप यहाँ पे हर बार जो है मंथली बेसिस पे इनकी परफॉर्मेंस वगैरह भी चेकआउट कर सकते हो। अब गाइस बात करते हैं सेकंड नंबर P2P platform का, जिसका नाम है गाइस लिक्विड लोन्स करके। 2018 के अंदर ये स्टार्ट हुआ था, 11.8 मिलियन डॉलर के अभी तक इसको फंडिंग मिल चुकी है। और गाइस अच्छी बात यहाँ पे ये भी है कि ये भी 12% क्लब का, यानी कि भारत पे जो ऐप चलाता है उसका भी पार्टनर है। प्लस क्रेड ऐप जो आप अपने क्रेडिट कार्ड के लिए यूज लेते हैं उसमें भी एक क्रेड मिंट करके एक फीचर आता है जो आपको 9% का रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे ऑफर करता है। तो क्रेड का क्लब का भी बेसिकली यहाँ पे अपने आप में एक पार्टनर है, यानी कि 12% क्लब और क्रेड मिंट दोनों का ही ये एक ऑफिशियल पार्टनर है। साथ में गाइस इन्होंने बहुत सारी कंपनियों से यहाँ पे टाई अप वगैरह भी कर रखा है, जैसे इंडिया गोल्ड्स हो गया, जिफी हो गया, जुपिटर आपने नाम सुना होगा, आ, फिर ओला कैब्स वगैरह के अंदर भी यहाँ पे ओला के अंदर भी ये पार्टनरशिप में है। तो ऐसी बहुत सारी ऐप्स के अंदर आपको इनकी पार्टनरशिप वगैरह दिख जाएगी। प्रोडक्ट की गाइस मैं बात करूँ तो लिक्विड लोन्स यहाँ पे 10.5% का रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे ऑफर करता है, ज्यादा आपको ऑफर नहीं करता, लेकिन ये डिसेंट रिटर्न यहाँ पे आपको प्रोवाइड करता है। और इन्होंने क्रेडमिंट के साथ में पार्टनरशिप कर रखी है जहाँ पे आपको 9% का रेट ऑफ इंटरेस्ट ऑफर करता है। इसके प्लेटफॉर्म की गाइस अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करूँ तो उन्होंने इस टाइप से यहाँ पे टेबल दे रखी है 90 से 180 डेज, 181 से 365 डेज और 360 प्लस डेज की, यानी जो भी लोन का पीरियड्स होता है उसके अकॉर्डिंग उन्होंने अपना एनपीए जो ग्रॉस एनपीए होता है वो यहाँ पे डिक्लेयर कर रखा है। और वो आप देख सकते हैं 2023 में 1% से कम है, 2022 में भी 1% से कम है, 21 में भी 1% से कम है, 20, 19 सब जगह आप चेकआउट यहाँ पे कर सकते हैं, जो ओवरऑल आपको 1% से कम देखने को मिलेगा। इनके गाइस अगर मैं एयूएम साइज की बात करूँ तो 1500 करोड़ से ज्यादा इन्होंने मेंशन किया हुआ है वेबसाइट में। एक्चुअल के अंदर इन्होंने कोई भी रिपोर्ट वगैरह ऐसे कोई पब्लिश नहीं कर रखी है, जैसे हम लोगों ने पिछले वाले लैंडिंग प्लेटफॉर्म की देखी। बाकी गाइस ये कोई भी ज्वाइनिंग फीस वगैरह यहाँ पे चार्ज नहीं करता है, लेकिन डेफिनेटली सभी P2P platforms की अपना एक कट रहता है जो आपको एक ट्रांसपेरेंसी के साथ में नहीं दिखता है और ओवरऑल आपको एक यहाँ पे ये बेसिकली रिटर्न्स यहाँ पे प्रॉमिसिंग करते हैं। तीसरे नंबर पे गाइस जो best P2P lending platform है जिसका नाम है गाइस लैंडबॉक्स, ये 2015 के अंदर स्टार्ट हुआ था, 2.3 मिलियन डॉलर्स की इसको फंडिंग मिल चुकी है और रिसेंटली मोबीक्विक ने भी अपने प्लेटफॉर्म के ऊपर P2P को इंप्लीमेंट किया है और ये लैंडबॉक्स जो है इसका ऑफिशियल पार्टनर है, जहां पे आपको ये 12% का रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे ऑफर करता है। लैंडबॉक्स की बात करूँ तो गाइस ये 14% से भी ज्यादा का आपको रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे ऑफर करता है। इसके different different kind of the fix return वाले यहाँ पे इसके प्रोडक्ट्स है, आप यहाँ पे जब लॉग इन करेंगे तो आपको स्क्रीन के सामने दिख जाएंगे। साथ में गाइस इनके अगर मैं पोर्टफोलियो परफॉर्मेंस की बात करूं तो इनका जो एवरेज रिटर्न है रिसेंटली यहाँ पे गिरा है, 13% का रिटर्न है।
शुरुआत में 2017 में इनका काफ़ी ज़्यादा हैवीली रिटर्न था, लेकिन अब ये अच्छे जो क्रेडिट स्कोर वाले बॉरोअर्स होते हैं उन्हीं को ये लोन वगैरह बांट रहा है, जिससे इसका रिटर्न भी यहाँ पे कम हुआ है। प्लस गाइज इन्होंने रिस्क लेवल के ऊपर अपने प्लेटफॉर्म के अंदर कैटेगरी बांट रखी है, आप देख सकते हैं वेरी लो है, लो है, मॉडरेट है, हाई है, और उसी के अकॉर्डिंग इन्होंने एनपीए रेशियो वगैरह डिस्क्लोज कर रखा है। जैसे आप मार्च 2023 के अंदर देख सकते हैं, जो लो वाला है उसके अंदर 0.41% का डिफॉल्ट है, जो मॉडरेट है उसमें 0.78 का है, जो हाई रिस्क वाली कैटेगरी है उसके अंदर 0.14 का है। साथ में गाइस इन्होंने अपना पोर्टफोलियो भी कैसे कितना स्प्लिट कर रखा है उसकी भी यहाँ पे प्रॉपर बेसिकली इन्फॉर्मेशन दे रखी है। और लोन का जो कैटेगरी होता है कि कौन कौन से किस टाइप के लोन्स है, कंज्यूमर फाइनेंस है, एजुकेशन लोन है, वो भी इन्होंने यहाँ पे कैटेगरी डिफाइन कर रखी है और ये हर महीने यहाँ पे अपडेट वगैरह होती रहती है। फोर्थ नंबर पे गाइस जो P2P platform है वो है इंडिया P2P platform, ये 2021 रिसेंटली स्टार्ट हो रखा है। 160K की इसको फ्री जो है फंडिंग वगैरह मिल रखी है और ये आपको ऑफर करता है 12 से 18% का रेट ऑफ इंटरेस्ट। इसकी गाइस आप वेबसाइट के ऊपर जाएंगे, ये सिंपली आपको दो टाइप के प्रोडक्ट ऑफर करता है, एक इनका ग्रोथ प्लान है, एक इनका मंथली इनकम प्लान है। परफॉर्मेंस की बात करूं, ये इन्होंने यहाँ पे ये क्लेम किया हुआ है कि अभी तक इनका 1% से भी नीचे यहाँ पे एनपीए है और कोई भी एनपीए जो है बेसिकली 90 डेज के अबव होता है वो बेसिकली एनपीए यहाँ पे जो है ड्यू हो जाता है, लेकिन इनका जो एनपीए वो काफी ज्यादा यहाँ पे कम है। ईयूएम साइज की बात करूँ तो गाइस ऐसा इन्होंने कुछ भी यहाँ पे डिस्क्लोज वगैरह नहीं कर रखा कि कितना इनका ईयूएम साइज वगैरह है। लास्ट नंबर पे गाइस यहाँ पे प्लेटफॉर्म निकल के आता है फेयर साइड। ये इंडिया का सबसे पुराना P2P platform है, 2013 के अंदर स्टार्ट होता, 9.8 मिलियन डॉलर्स की फंडिंग मिल चुकी है। ये 12 से आपको 18% का रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे ऑफर कर रखता है। अगर गाइस इसकी मैं परफॉर्मेंस की बात करूं तो ये परफॉर्मेंस में इस टाइप की एक पूरी शीट देता है बोरोवर्स की, किसने कितना पैसा पे कर रखा है, किसका कितना पेमेंट वगैरह ड्यू है। साथ में गाइस अगर आप पोर्टफोलियो की परफॉर्मेंस वगैरह चेक करेंगे 2018 से, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये काफी ज्यादा हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पे आपको ऑफर करता है। आपको 30 डेज, 60 डेज, 90 डेज के यहाँ पे आपको रिटर्न्स वगैरह देखने को मिल जाने वाले हैं। बाकी गाइस इसका ओवरऑल कितना एनपीए है उसकी ऐसे कोई क्लियर इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको ऐसे नहीं दिखाई देगी, तो इस तरह से ये थोड़ा सा इसका एक कॉन्स है। बाकी ये सबसे पुराना यहाँ पे इंडिया का P2P platform है। तो गाइस ये थे टोटल यहाँ पे 5 प्लेटफॉर्म्स। अगर मैं प्रो और कॉन्स की बात करूं तो देखिए प्रो तो यही है कि आपको एक अच्छे रिटर्न्स देखने को मिल जाते हैं P2P के अंदर as compare to even the mutual fund in the short term period. Risk की बात करूं तो दो टाइप के रिस्क होते हैं, एक होता है डिफॉल्ट रिस्क, यानी कि जो बोरोवर को पैसा मिल रहा है अगर उसने पैसा पे नहीं किया तो आपका प्रिंसिपल के ऊपर आपका रिस्क आ सकता है। लेकिन इसको मिटिगेट करने के लिए प्लेटफॉर्म क्या करते हैं, आपका पैसा जो है गाइस इसको मिटिगेट करने के लिए प्लेटफॉर्म्स क्या करते हैं, आपका जो पैसा होता है वो ज्यादा बोरोवर्स के अंदर बांटते हैं। मतलब मान लीजिए अगर आप पांच हजार रुपये लगा रहे हैं तो एक एक बोरोवर्स को मान लीजिए दस दस पचास पचास रुपए बांटेंगे, यानी ज्यादा बोरोवर्स के अंदर बटेगा। अगर दस बोरोवर्स ने डिफॉल्ट भी किया तो आपका पूरा पैसा नहीं डूबेगा। सेकंड जो रिस्क होता है वो कलेक्शन रिस्क का होता है। ये P2P platform सारे डिजिटली काम करते हैं, कोई भी बोरोवर्स के साथ में फिजिकली कोई भी टच में नहीं रहता है। जैसे बैंक्स यहाँ पे डिफॉल्ट होने के बाद में प्रोसीडिंग वगैरह करता है, ऐसे ये प्लेटफॉर्म नहीं कर पाएंगे। तो ये एक थोड़ा सा कलेक्शन रिस्क यहाँ पे हो सकता है। Guys hope you like this video, please subscribe channel. अगर आप लोग के कोई भी डाउट से कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए और यार मेरे Telegram Channel को ज्वाइन करना मत भूलिएगा। Thank you guys, thank you very much.